दूस्तों आज की कहानी है सासुमा आप कैसी मा हो अपने ही बेटे बहु को गर से निकाल रही हो दूस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर आपने सेनल को सबस्क्राइब नहीं किया उतो कर लीजिये ताकि आपके पास पहुंच सके और नया वीडियो रंजनीर जी सुबह उटकर मंदीर जाने के लिए तियार हो गई ये उनका रोज का नियम रहता है वह ने दरवाजा खोला ही था कि बहु अलका के सिलाने की आवाज आई देखो तुमारी मा तो सुबह नहा कर मंदीर निकल जाती है और दिन पर गर में मैं ही खटकती रहती हूँ सारा गर मुझे ही देखना होता है जाडू पोसे से बरतन कपड़े और खाने का काम भी करो मैं तो इस गर से कभी निकल नहीं पाती हूँ अरे इनका मन नहीं लगता तो कई निकल जाए मुझे तो इनकी जरुवत भी नहीं है तब भी मुने की रोने की आवाज आई अलका अंदर भागी तब तक रंजनी जी मंदिर के लिए निकल सुखी थी रंजनी जी ने सम सुन लिया था फिर ये पहली बार तो नहीं और अलका के सिलाने का रोज यहीं समय होता था क्योंगि उस वक्त उनका बेटा सरा था भी घर पर ही होता था अलका ने घर का मौल ऐस इस यहाँ था बना रखा दा कि उसमें सांथी से रह नहीं सकती थी रंजनी जी भी थोड़ी सांथी ढूंडने के लिए मंदिर ही सली जाया करती थी क्योंकि और कहीं भी उने जाने की जगर नहीं थी एक ही बेटा सरदे तो उसी के साथ रहना था सरद भी अपनी पत्नी की हामे हाम मिलना था रहता था और अपनी मा रंजनी की एक बात भी नहीं मानता था दोनों बेटे बहु उनकी साथ सभी वेवार नहीं करते थे वहु के वेवार का इतना दुख नहीं वोलता था पर अपने ही खुन बेटे के वेवार से रंजनी जी मन ही मन दुखी रहती थी कहती वह दोनों से कुछ नहीं थे क्योंकि इतनी उमर में दोनों से ब्यास करने की उ जोडती रही सकती दे है इस्वर सकती देख मां को ये सब स्यान करने की सकती दे मंदीर की सीडियों में ब्याटकर वां से सोटे बच्चों को देखती नियारती रहती थी जो इसकुद जा रही होते थे मंदीर के पास में ही 60 वा एक सोटा सा इस्कूल है कास बस्वन कभी बड़ा नहीं वो ता वो आये भरती और उनकी आखे भर आती थी उन्हें भी पढ़ने का बहुत सोग था तरतर की किताबे पढ़ा करती थी उनके माई के वालों ने उन्हें नोवी तक तो पढ़ाया था और बाद में आगे की पढ़ाई के लिए शेयर नहीं जाने दिया दसवी तक आते जाते उनकी साधी करवादी उस जमाने में सोटी उमर में साधी कर देते थे सरग के पिता यूं तो अच्छे थे पर उन्हें सराब पिने की बहुत बुरी लब थी और ज्यादा सराब पिने दुकान पर रंजनी जी ब्याटने लगी वा दुखान भी संबालती और गर भी संबालती थी दोरी जिमेदारी उठा कर भी वगल खुस रती थी और अपने बेटे का पालन पोशन कर रही थी सरद भी पढ़ाई वस दर्जे का ही दावत जादा पढ़ना नहीं साधा था उस उसने सनात की पढ़ाई की और दुकान संबालने लगा अब तो दुकान और भी अच्छी सलने लगी धीरे धीरे सरद ने दुकान पर दोनों कर रख ली और रंजनी जी अब पूरी तरह गर संबालने लगी सरद की साधी की उमर हो सली थी अलका सरद को देखते ही पसंद आ और दोनों की साधी हो गई अपने बेटे का गर बस्ता देखकर रंजनी जी कापी खूस थी और वह इस सीज से भी खूस थी कि सरद में कोई बूरी आदत नहीं थी उसी सिगरेट और सराव की बूरी लद नहीं थी और दुकान भी तो कापी अच्छे से संभाल रहा था साधी के बाद गर अलका ने संभाल लिया ता और दुकान सरद ने तो अब रंजनी जी निर्षत हो गई थी और वह सारो धाम की यात्रा पर जाना साथी थी और ने अपनी इस सा बेटे वह को बदाई तो अलका भड़क गई सारो धाम की यात्रा में पता भी है कि कितना खरसा ह होता हैं हमें तो हनीमुन पर कहीं नहीं ले गए और अपनी मां को यात्रा पर बेजो कि किसी को कई जाने की जरुवत नहीं हैं दरसल अल का हनीमुन पर विदेश जाना साती थी और वाँ जाना कापी मेंगा पढ़ रहा था इसलिए सरण ने मना कर दिया था और फिर वा घूसे में कहीं भी नहीं गई रंजनी जी बहु के मूँ से ये सुनकर सूप हो गई क्योंकि उनके अपने बेटे की बोलती बंद हो गई थी इसलिए वोने फिर कभी सली जाओंगी ये कह कर मन को समझा दिया अब तक घर का खरस रंजनी जी ही सला रही थी सरद दुकान की कमई उनके ही हातों में देता था फिर वो बैंक में जमा करवा देती थी लेकिन अलका को इससे भी दिकत थी सरद रंजनी जी को दुकान की कमई लाकर देता था ये बात अलका को पसंद नहीं थी तो उसने गर में बवाल मसा दिया कि दुकान की कमई पहले उसकी हातों में आएगी फिर बैंक जाएगी क्योंकि उसका पत्ती कमा कर लाता है और पत्ती की कमई पर पहला आधिकार पत्तनी का होता है रंजनी जी ने ज़्यादा वीरोध नहीं किया क्योंकि घर बहु सलाई या वसलाई एक ही बात अब एक ही बेटा बहु है और उन्हें इनके ही साथ रहना है कुल मिला कर घर में सांती और सुक बना रहे पर इरंजनी जी ने खुसी खुसी दुकान बेटे को संबला दी और घर बहु को संबला दी आखिर मुझे अब करना भिखिया है दो रोटी खानी है वाथ जीवन जीना है मगर ये दो रोटी भी उन्हें सांती से नसीब नहीं होती थी आसा लगता था कि उनका घर में रहना ही बहु को खटकता था अलका बाद बाद पर उनका अबमान करती रहती थी और सरत भी सुपी साधे रहता दाल का दो बच्छों की मा बच्छु की थी जैसे तैसे रंजनी जी उनकी साथ में रह रही थी एक बिन वा बाथरूम में फिसल गई और उनके प्यारों में सोट लग गई उनसे डंग से सला नहीं जा रहता दो सार दिन वा मंदिर नहीं गई तो अलका बड़ बड़ाती रहती थी अपनी मनु सुरत लिये घर में ही बैठी रहती है इस से अच्छा तो यही थारोज मंदिर सली जाती थी मैं भी स्यान की सांस ले लेती थी बच्छों को भी अच्छा खाने को देती थी पर इनकी नजरे तो खाने पर ही गड़ी रहती थी सुनो इनका कोई दूसरा इंतजाम कर लो अलका में फैसला सुना दिया दूसरा इंतजाम, ये सब्द रंजनी ने सुने, तो सुन पड़ गई, ये लोग मुझे कहां बेज रहे हैं, मैं अपने घर को सोड़ कर कहीं भी नहीं जाओंगी, तभी सरद की आवाज आती हैं, हम ममी को इस उमर में कहां बेजेंगे, मुझे नहीं पता, कहीं भी बेजो प रंजनी जी ने बेटे बहु को बात करते हुए सुना, वह उसी वर्दा सास्रम भेजने की तियारी करने में लगे थे, बहु को बड़ी जल्दी थी कि वह अपनी सास से सुटकारा पाए, रंजनी जी के पैरों से जमीन सरक गई, आखिर वह तो इनको जरा भी परेशा नहीं करती हैं, अपने पोतों को भी देख लेती हैं, अबव के कितने सारे काम कर देती हैं, ये बात और हैं, वह उनके दवारा किये गए कामों को, गिंती नहीं है और ऐसे दरसाती हैं कि सारे काम वह ही करती हैं, मैंने तो दुकान और घर भी इनके हवाले कर दी और तो क्या करू उनका सिर सक्रा गया उने कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे एक दिन वा पूरी सुस्त और उदास रही अपने पती की तस्विर से बाते करती रही तब ही उनकी नजर पलंग के निसे रखे बक्से पर गई तो उनमें जाना आ गई वह ने बक्सा सरकाया और उसमें से कुछ फाइले निकाले उसमें घर और दुकान के पैपर थे जो उनके नाम पर थे इन फाइलों के मिलने से उनमें नई जोश का संसार हुआ दूसरी दिन मंदिर का बाना करके वह धिरे धिरे मंदिर के पास इस्कूल में गई वही टीसर को अपनी परेशानी बताई कि वह किस तरह से पने बेटे बहु से गर्शत थे तो टीसर ने उन्हें एक वकील का फॉन नंबर दिया और का कि वह बात कर ले वकील ने उन्हें अपने ओफिस बुलाया और उनके सारी कहानी सुनी तो वह ने प्यापर देखकर का कि पती के निदन के बाद उसकी संपती घर चमिन दुकान सब घर पर पतनी का ही हख होता है और ये घर और दुकान भी रंजनी जी आपते नाम पर ही है आप से इस घर से कोई नहीं निकाल सकता है कानून आपके साथ ही सुनते ही रंजनी की आखों में समक आ गई उसने वकिल बाबू से सला ले और घर सली गई अगली सुबद जवा सोकर उठी तो देखा बेटा बहु बच्चों को इसको सोड़ कर आ गए थे तब अलका बोलती है कि ममी जी अब आपका और हमारा साथ रहना मूस की लिए मैं अपने परिवार में बच्चों और पत्ती की देख बाल करूं अब बच्चे बड़ी हो रहे हैं और उन्हें भी अपना कमरा साइए गर में जगर नहीं है तो सरद और मैंने आपके लिए कई और रहने का इंतजाम कर दिया हैं आप से इंता मत करियेगा हम लोग आप से मिलने आती रहेंगे और बड़ी अच्छी जगव हैं आप यहां से ज़्यादा वाँ पर खुश रहेगी तबी सरद बीना लाग लपेट के बोलता हैं ममी आपका समान पैक कर लो हम दोनों बच्चों के अनिस से पहले आपको वर्दा आश्रम सोड़ा दे हैं वहाँ भी आराम से रहना हो और इधर हम भी आराम से रहेंगे बच्ची कुछ पुसेंगे तो कर देंगे कि दादी गावर ने सली गई है थोड़ा बड़े होंगे तो आपको भूल जाएंगे रंजनी जी सामानिय होकर बोलती है हाँ अलकाब हम लोग साथ में नहीं रह सकते हैं तुमें ही नहीं मुझे भी बहुत परेशानी होती हैं ससमें ये गर भी सोटा पड़ता है पर मैंने एक उपाय सोसा है ता कि हम सब खुस रह सके ये कागजाद पढ़ दो इस गर और दु भी परेशानी नहीं होगी और हाँ बच्चों के लिए लग से बड़ा कमरा लेना है ये घर सोटकर मैं कहीं नहीं जाओंगी पर हाँ अब तुम दोनों को ये घर और दुकान सोटकर जाना है मैं जब तु सोटा था था भी दुकान अच्चे से संबालती थी सरत तु अपने लिए नहीं नोकरी तलास ले क्योंकि मैंने दुकान पर तेरी जग एक नया लड़का रख लिया है जो तेरा सारा काम का संबाल लेगा रंजनी जी का सास और हीवा देखकर दोनों बहुसके रह गए वहay और उन्हें ये भी पद्धा नहीं था कि मम्मी उन्हें ही घर से निकाल देगी उन दोनों को अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ मम्मी आपको पद्दा भी है आप क्या कर रही है आप हम दोनों को घर से निकल रही है हाँ तुम दोनों ने ठीक सुना है जब तुम दोनों इतनी गीरी हुई हरकत कर सकते हो अपनी मां को वर्दाश्रम बेश सकती हो तो मैं भी तुमको घर से निकाल सकती हूँ मम्मी आप ये क्या से कराँ सकती है आपने ही बेटे बहु को घर से निकाल रही है लोग क्या कहेंगे सभी रिष्टेदार आपकी बाते बनाएंगे हम आपके अपने बच्चे हैं सरद्ने कातों मैं भी तो तेरी मा हूँ वा सीख कर बोली तु मुझे कैसे गर से निकाल सकता है तुझे जराबी सरब नहीं आई तुने हर बात पर अपनी पत्नी का साधिया में ये सोस का सुप रही कि कोई बात नहीं अलका गर की बहु है और व तु अपनी पत्नी के साथ मिलकर मुझे मेरे ही गर से निकाल दे इस गर पर तेरा और तेरी पत्नी का कोई हग नहीं है ये गर मेरे पत्ती का है और कानून के हिसाब से मैं इसकी वारिस हूँ फिर वह अलका से करती हैं बहु तुम अपने रहने का कोई दूसरा इंतर्जाम कर लो और हाँ बच्चों को इसकुल से आने के बाद ही जाना ताकि तुमारे बच्चों को भी पता लगे कि दादी ने उनके ममी पापा को घर से क्यों निकाल दिया तुम दोनों अपना समान पैट कर लो और निकल जाओ ताकि मैं भी अपने गर में आराम से रहूंगी मुझे रोज रोज अपमान के गुट तो नहीं पिने पड़ेंगे रोज बहु की जली कटी और ताने सुने से बैतल है मैं यहां के लिए रह लूंगी और दोपर के समय दुकान सली जाओंगी और अलका बहुतू क्या करती थी कि मेरी नजरे तेरे बज़ों के खाने पर लगी रदी हैं अरे तो क्या हुआ बुडाबे में हमारे भी खाने की इस्सा होती हैं और तुने कभी मुझे भरबेट खाना नहीं दिया ये जो तु खाने का रोग जमारती थी ये मत भुलो कि ये खाना बनाने का समय मेरे पती की दुकान से ही आता था अलका और सरद की नजरे जुक गई वोने मापी मांगी पर रंजनी जी उन्हें माप ना कर सकी दुनों अपने बचों को लेकर घर सोड़ कर सले गई